हेलो एवरीवन, मेरे चैनल एजुकेशन विज्ञान का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम सिक्स जेपीएससी से रिलेटेड कुछ अपडेट लेकर आए हैं। तो फ्रेंड्स, जो भी कैंडिडेट सिक्स जेपीएससी का एग्जाम दिए थे और अपने फाइनल रिजल्ट का वेट कर रहे थे, उन लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आई है, बहुत बड़ा अपडेट निकल कर आया है। तो फ्रेंड्स, बता दूं कि जो जेपीएससी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर जो है कि उन लोगों का रिजल्ट जो है कि अपलोड कर दी गई है। तो आप जो है कि अगर आप लोगों ने अभी तक अपना रोल नंबर चेक नहीं किया है तो ऑफिशियल वेबसाइट पर, जेपीएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप वहां से अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं। तो इसी से रिलेटेड हम जो है कि कुछ जानकारी यहाँ पे देने वाले हैं फ्रेंड्स, और क्या Cutoff रही है इस बार का, मैं इसके बारे में भी डिस्कस करने वाले हूँ करने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले बता दें फ्रेंड्स कि यदि आप इस तरह का वीडियो पाना चाहते हैं, आप हमारे चैनल से जुड़ जाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि मेरे द्वारा दिए गए हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे देख रहे हैं जैसा कि यहाँ पे क्या है कि झारखंड लोक सेवा आयोग, सर्कुलर रोड, रांची, ठीक है। यहाँ पे जो प्रेस विज्ञप्ति है, यहाँ पे क्या है सो यहाँ पे बता देते हैं कि संयुक्त असैनिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा 2016 विज्ञापन संख्या तेईस 2016 के संबंध में सूचना, यानी जो विज्ञापन संख्या तेईस 2016 जो था संयुक्त असैनिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा के लिए, उसके संबंध में जो यहाँ पे कुछ सूचना बताया जा रहा है। तो सूचना क्या है इसके बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दिनांक चौबीस दो दो हज़ार बीस से दिनांक छः तीन दो हज़ार बीस तक आयोजित साक्षात्कार के पश्चात पश्चात संयुक्त असैनिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा 2016 विज्ञापन संख्या तेईस दो हज़ार तेईस दो हज़ार सोलह का अंतिम परीक्षा फल प्रकाशित कर दिया गया है। यानी जो चौबीस दो दो हज़ार बीस से छः तीन दो हज़ार बीस तक जो साक्षात्कार लिया गया था, यानी जो इंटरव्यू हुआ था, उसका जो है कि फाइनल जो रिजल्ट है वह प्रकाशित कर दिया गया है। यह परीक्षा फल आयोग के website W W dot J P S C dot G O V dot in पर उपलब्ध है। यानी यह जो देख रहे हैं वेबसाइट पर, जो वेबसाइट का लिंक यहाँ पे दिया गया है, ये जो है इस पर अपलोड कर दी गई है। फ्रेंड्स, आज 21 अप्रैल है और आज के दिन जो है कि इसे अपलोड कर दी गई है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, या हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, वहाँ पर इसे मैं सेंड कर दूँगा। तो फ्रेंड्स, आगे क्या है यहाँ पे बता देते हैं, क्या है कि अभ्यर्थी अपना अनुक्रमांक एवं जन्मतिथि आयोग के वेबसाइट पर डालकर अपना प्राप्तांक दिनांक सत्ताईस चार दो हज़ार बीस से प्राप्त कर सकते हैं। यानी सत्ताईस चार दो हज़ार बीस से जो है कि जो भी कैंडिडेट हैं वो अपना रोल नंबर और जन्मतिथि डेट ऑफ बर्थ को डा-, डालकर जो है कि अपना जो भी प्राप्तांक, जो भी उन लोगों का जो मार्क्स आ रहे हैं उन लोग उसे जो है कि चेक कर सकते हैं। तो यही था यहाँ पे फ्रेंड्स। तो आगे भी आप लोगों को बता देते हैं कि कौन से पोस्ट पे जो है कि कितने मतलब कि कैंडिडेट क्वालिफाई किए हैं, ये भी आप लोगों को बता देता हूँ। तो जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं कि झारखंड एडमिनिस्ट्रेटिव जो सर्विस है, इसमें जो टोटल कैंडिडेट जो क्वालिफाई किए हैं वह 143 और 143 में जिसमें कि अनरिजर्व के जो कैंडिडेट हैं वह 86 है, यानी कि 86 हैं। और जो ईबीसी जो एनेक्सर फर्स्ट वाले जो हैं उनका जो मतलब उनमें जो क्वालिफाइड कैंडिडेट जो हैं कि वह 8 हैं और एससी के जो क्वालिफाई क्वालिफाई कैंडिडेट कितने हैं तो 15 हैं और एसटी के 34 हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट पोस्ट के बारे में यहाँ पे देख लेते हैं। जो झारखंड फाइनेंस सर्विस जो है इसमें कि टोटल क्वालिफाइड कैंडिडेट जो है कितने हैं तो 104 हैं, जिसमें कि अनरिजर्व के हैं 52 और जो ईबीसी जो एनेक्सर फर्स्ट में जो हैं उनमें हैं 11 और एससी के हैं 11 और एसटी के 30 कैंडिडेट क्वालिफाइड हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे क्या है कि झारखंड एजुकेशन सर्विस, इसमें जो टोटल क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं वह 36 हैं, जिसमें कि अनरिजर्व के 19 हैं और एससी देखिए यहाँ पे तो एससी के 6 और एसटी के 11 कैंडिडेट, ठीक है। चलिए यहाँ पे आगे देखते हैं। तो जो यहाँ पे देख रहे हैं कि जो झारखंड कोऑपरेटिव सर्विस है इसमें जो टोटल क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं वह कितने हैं तो 9 हैं, जिसमें कि अनरिजर्व के 3 हैं और ईबीसी जो एनेक्सर फर्स्ट वाले जो कैंडिडेट जो हैं उसमें एक कैंडिडेट हैं और एससी के 2 कैंडिडेट और एसटी के 3 कैंडिडेट क्वालिफाइड हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे पोस्ट अगर देखें तो झारखंड सोशल सिक्योरिटी सर्विस, इसमें जो है कि टोटल क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं 3, यानी कि 3, जिसमें कि 2 अनरिजर्व के हैं और एक जो है कि एसटी के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट क्या है कि यहाँ पे देख रहे हैं झारखंड इंफॉर्मेशन सर्विस, तो झारखंड इंफॉर्मेशन सर्विस में जो टोटल क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं उसमें 7 हैं और जिसमें कि अनरिजर्व के 6 हैं और एससी के 1 कैंडिडेट हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे आगे देखते हैं क्या है कि झारखंड पुलिस सर्विस, तो झारखंड पुलिस सर्विस में जो टोटल क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं वह 6 हैं, जिसमें कि अनरिजर्व के 3 और जो बीसी जो एनेक्सर 2 में जो आते हैं उन वहाँ से एक कैंडिडेट हैं और एससी के 2 कैंडिडेट हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख लिए फ्रेंड्स। चलिए यहाँ पे आगे देखते हैं जो झारखंड प्लानिंग सर्विस है, जो झारखंड प्लानिंग सर्विस जो है कि टोटल क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं उसमें 18 हैं, जिसमें कि जनरल कैटेगरी के 9 कैंडिडेट क्वालिफाइड हैं और जो ईबीसी जो एनेक्सर फर्स्ट में आते हैं उसमें जो है कि एक कैंडिडेट और जो एनेक्सर सेकेंड में आते हैं बीसी 2 तो उन वहाँ से भी एक कैंडिडेट है और एससी के 2 कैंडिडेट और एसटी के 5 कैंडिडेट हैं, ठीक है। तो इस तरह से जो भी मतलब पोस्ट था, मतलब कितने पोस्ट पे जो है कि कितने कैंडिडेट जो क्वालिफाई किए हैं, इस ये मैं आप लोगों को बता दिया। अब यहाँ पे आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ कि जो Cutoff जो रही है, फाइनल Cutoff क्या रहा है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं cut off marks for final result, यानी जो फाइनल रिजल्ट बना है उस पर जो Cutoff मार्क्स जो रहा है क्या रहा है, सो यहाँ पे देख रहे हैं।
कि जो जनरल कैटेगरी के जो है अनरिजर्व जो है उन लोगों के लिए जो Cutoff रहा है कितना 600 मार्क्स रहे हैं। और जो ईबीसी जो एनेक्सर फर्स्ट वाले जो है उनका जो है कि यह पाँच सौ चौरानवे आया है। और इनका जो मतलब जो है बीसी जो एनेक्सर सेकेंड में जो रहते हैं उन लोगों के लिए जो Cutoff रहा है कितना 621। तो यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं कि जो जनरल कैटेगरी का जो Cutoff है उससे थोड़ा जो जो बीसी टू वालों का जो कैटेगरी है जो वालों का जो Cutoff है वह थोड़ा हाई गया है। तो यहाँ पे बता दें फ्रेंड्स, जो झारखंड सरकार की ओर से जो भी मतलब कि Cutoff को लेकर जो भी रूल रेगुलेशन है उसी के आधार पर जो है कि यह Cutoff बनाया गया है। तो ठीक है, यहाँ पे अगर देखें एससी का जो Cutoff गया है पाँच सौ अड़तीस गया है और एसटी का जो Cutoff गया है पाँच सौ चौबीस। यहाँ पे देख रहे हैं फ्रेंड्स कि जो मतलब कि जो बी सी टू वालों का जो Cutoff हुआ जनरल वालों से थोड़ा अधिक गया है, ठीक है। और चलिए यहाँ पे देख रहे हैं कि जो भी हैंडीकैप थे उन लोगों के लिए जो क्या Cutoff रही है सो यहाँ पे बता देते हैं। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं cut off for P H candidates selected by horizontal reservation. जैसे यहाँ पे जो विजुअल इम्पेयर थे उन लोगों के उन लोगों का जो Cutoff रहा है वह फोर ट्वेंटी नाइन यानी कि चार सौ उनतीस रहे हैं। और जो डिफ और जो डम्प हैं उन लोगों का जो मतलब कितना है कि चार सौ सत्तावन Cutoff रहा है। और जो लोकोमोटिव जो डिसेबिलिटी हैं उन लोगों का जो Cutoff रहा है वह पाँच सौ बावन रहा है, ठीक है। तो इस तरह से ये यहाँ पे देख रहे हैं ये जो भी Cutoff है यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यही था आज का अपडेट। यदि वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और यदि आप मेरे चैनल में नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे द्वारा दिए गए हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे टीजी यानी टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, वहाँ पर इसे प्रोवाइड करा दी जाएगी। Thanks for watching.